अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Mutton Chaap Fry. तो यहाँ पे मैंने मटन को वॉश करके ले ली हूँ। अब हम चाप के पीसेस को मैरिनेट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं डालूँगी दो टीस्पून भर कर अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके बाद हम आगे ऐड करेंगे इसमें तंदूरी मसाला पाउडर और सॉल्ट एज़ पर टेस्ट, वो भी मैं बताती हूँ आपको। अब हम क्या करेंगे, इन सब मसालों को अच्छे से चाप में लगा के मैरिनेट करके तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे साइड में। ठीक है, इसे मिक्स करके फिर मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे देखिए, इस तरीके से आपको मैरिनेट करके इसे कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देना है साइड में। और मैरिनेशन का प्रोसेस होने के बाद हम इसे कुकर में गलाएंगे, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से करना है। तो यहाँ पर देखिए, कुकर में मैंने सारे मटन्स को डाल दी हूँ ट्वेंटी मिनट्स के बाद। अब हम इसे गला लेंगे, जो चाप है इसे गला लेंगे हम। तो मटन का पानी ऑलरेडी छूटेगा, जो गोश्त है, तो इसमें मैं सिर्फ हाफ़ ग्लास पानी ऐड करूँगी, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करूँगी, क्योंकि चाप जो है वो भी पानी छोड़ेगा, कुक होगा तो गोश्त का पानी छूटेगा। बस अभी इसे मैं चढ़ा दूँगी, तकरीबन चार से पाँच सीटी लूँगी, क्योंकि ये मटन है तो जल्दी गल जाएगा। ठीक है, तो अभी गोश्त चढ़ा देते हैं हम गलने के लिए, पाँच सीटी ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुकर चढ़ा दिया है, तकरीबन पाँच सीटी ले लेंगे। उसके बाद फिर मैं आपको लिड ओपन करके दिखाती हूँ। चाप हमारा जब अच्छे से गल जाएगा उसके बाद। तो यहाँ पर देखिए चाप जो है अच्छे से गल चुका है, पर इसमें अभी भी पानी थोड़ा सा बचा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, पूरा पानी जो है हम अच्छे से सुखा देंगे। तो गैस का फ्लेम फास्ट करके पानी सुखा देती हूँ मैं, फिर इसका लुक मैं आपको दिखाती हूँ आगे किस तरीके का होगा। तो यहाँ देखिए पानी सुखाने के बाद मैंने इसे ले लिया है। अब अंडा ले लेंगे हम, दो अंडा लिया है मैंने, इसमें थोड़ा सा नमक डाल के इसे अच्छे से हम फेंट लेंगे। अब हमें कुछ नहीं करना है, जो चाप हमारा गल के रेडी है उसे अंडे में डिप करके ऑयल में फ्राई करना है, शैलो फ्राई करेंगे। यहाँ देखिए मैंने पैन चढ़ा दी हूँ, शैलो फ्राई करने जितना ऑयल डाला है मैंने, तकरीबन दो टेबलस्पून। अब हम क्या करेंगे, चाप को अंडे में कोट करेंगे अच्छे से, डिप करके अलट पलट करके कोट कर लेंगे अच्छे से, और एक एक करके हम ऑयल में उसे शैलो फ्राई कर लेंगे। ठीक है, अच्छे तरीके से कोटिंग करना है आपको ताकि अंडे से अच्छे से कोट हो जाए। अभी इसे शैलो फ्राई करेंगे हम, ऑयल अच्छे से गर्म होना चाहिए। ऐसे एक एक करके सारे चाप हम फ्राई कर लेंगे वन बाय वन। देखिए इस तरीके से।
अब एक तरी, एक तरफ़ से जैसे ही चाप फ्राई हो जाएगा तो उसे पलट के दूसरी तरफ़ से भी अच्छे से पका लेंगे हम। बस उसके बाद हमारा चाप फ्राई बनकर तैयार हो जाएगा। सारा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद मैं इसकी प्लेटिंग करके आपको दिखाती हूँ किस तरीके से लगेगा। तो यहाँ पर देखिए गाइस, हमारा Mutton Chaap Fry बन के तैयार हो चुका है। इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग था, बहुत ही यम्मी बना था ये। तो आप इसे ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो या दाल राइस के साथ भी सर्व कर सकते हो। ये बहुत जल्दी बन गया था और बहुत टेस्टी रेसिपी बनती है इसकी। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखना। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।